Netflix पर रिलीज हुई है CAT Web Series, जिसके है आठ एपिसोड्स और हर एपिसोड इन एन एवरेज 40 से 45 मिनट का है। कैसी है ये सीरीज, आइए बात करते हैं। वेल हेलो, मेरा नाम है योगी और हमारी मुलाकात बार बार होगी। सीरीज एक स्पाई क्राइम थ्रिलर जॉनर पर बेस करती है, जिसमें Randeep Hooda ने प्ले किया है एक Cat का रोल। बेसिकली Cat यानी एक ऐसा स्पाई जो दुश्मन के कबीले में घुसकर उनका खास बंदा बन जाता है और उनकी इंफॉर्मेशन अपोजिट पार्टी को देता है। तो ये सीरीज ओरिजिनली Punjabi लैंग्वेज में है, बट अगर आपको Punjabi से कोई दिक्कत है, आई मीन लैंग्वेज से कोई दिक्कत है, तो वो हिंदी में भी डब होकर अवेलेबल है। इस सीरीज में ड्रग स्मगलिंग, पॉलिटिक्स, गुंडागर्दी और थोड़ा सा ह्यूमन ट्रैफिकिंग के ऊपर भी फोकस होता है, जिसमें ड्रग्स कैसे पंजाब में फैल चुका है और उसके आड़ में पॉलिटिक्स भी कैसे चलता है वो दिखाया गया है। गुरनाम सिंह यानी Randeep Hooda ने जिस कैरेक्टर को प्ले किया है वो इस पूरे सीरीज में लीड तो है ही, साथ ही उन्होंने जिस बारीकी से इस रोल को निभाया है ना, उसके लिए सबसे पहले तो hats off. He is most underrated actor of Bollywood. पूरे सीरीज में दो स्टोरीज साइमल्टेनियसली चलती रहती है, पास्ट और प्रेजेंट, जो धीरे धीरे करके हर एपिसोड में एक दूसरे से लिंक होती जाती है। और इस सीरीज के मेकर्स ने बड़ी होशियारी के साथ हमारे सामने दोनों स्टोरीज को जोड़कर दिखाया है। मुझे स्पेशली जो पास्ट वाली स्टोरी दिखाई जाती है वो ज्यादा इंटरेस्टिंग एंड ग्रिपिंग लगी। हो सकता है कि फर्स्ट एपिसोड आपको थोड़ा हल्का फुल्का सा लगे और इंटरेस्ट ना आए, पर सेकंड एपिसोड से ये सीरीज अपनी अच्छी खासी ग्रिप बना लेती है और लास्ट एपिसोड तक वो ग्रिप लूज नहीं होने देती। और जैसे इस सीरीज में एक डायलॉग है कि गंदगी हटाने के लिए खुद भी गंदा होना पड़ता है, तो गुरनाम सिंह जो इस गैंग में शामिल होता है तो कहीं ना कहीं वो खुद भी धीरे धीरे वही सब काम करने लगता है। उसको एक्चुअली मिशन मिलता है कि ड्रग रैकेट्स को कम करके पंजाब के नौजवानों को बचाना है। पर कहानी जैसी दिख रही है वैसी है नहीं मेरे दोस्त। कोई एक इंसान है जो सबको अपने इशारों पे नचा रहा है और लास्ट में स्टोरी एक अलग ही मोड़ ले लेती है जो काफी इंटरेस्टिंग था। एंड सच कहूंगा कि मैंने ये सीरीज थॉरोली एंजॉय जरूर की है, क्योंकि ये सिर्फ एक एस्पेक्ट को लेकर नहीं चलती। इसमें drugs, politics, family drama, suspense, nudity सब कुछ है। इवन जितने भी एक्टर्स है वो आपको अपने एक्टिंग से अपने दुनिया में लेकर जाते हैं। कैरेक्टर डेवलपमेंट इतना अच्छा किया है कि हर कैरेक्टर के साथ आप पर्सनली जुड़ने लगते हो। कुछ एक कैरेक्टर को आप लिटरली हेट करोगे तो कुछ एक से आपको हमदर्दी होने लगेगी। एंड Randeep Hooda ने जो रंग बदला है ना, बाप रे बाप। कभी कभी लगता है ना हमें कि इस रोल में कोई और होता तो ज्यादा अच्छा होता। यहाँ ऐसा नहीं है। ऐसा लगता है कि Randeep Hooda बने ही इस रोल के लिए थे। पहले तीन एपिसोड में कुछ अलग और चौथे पांचवें एपिसोड से एकदम डिफरेंट। बट कहीं ना कहीं आपको ये सीरीज उड़ता पंजाब, पाताल लोक और लास्ट लास्ट में मिर्जापुर की भी वाइब्स दे जाती है, जिससे ऐसा भी लगेगा कि ऐसे टॉपिक्स पर तो ऑलरेडी कुछ ना कुछ बना हुआ है, बट थोड़े से डिफरेंट प्लॉट और एक्टर्स के कमाल एक्टिंग की वजह से फिर भी आप इस सीरीज को एंजॉय जरूर करोगे। वैसे ये सीरीज लास्ट एपिसोड में आपको एक क्लिफ हैंगर पर छोड़ देती है, जिससे ये भी समझ में आता है कि इसका सेकंड सीजन भी आएगा। शॉर्ट में कहूं तो यस, आप ये सीरीज देख सकते हो, बस फैमिली के साथ मत देखना क्योंकि गालियां बहुत है, कुछ अश्लील सीन्स भी है।
कुछ नहीं, बहुत सारे हैं, बट सब कुछ ऊपर ऊपर से दिखाया है, बट स्टिल ऊपर से दिखाया या पूरा अंदर से, फैमिली के साथ मत देखना। मैं दूंगा इस पूरे सीरीज को 3.5 आउट ऑफ 5 स्टार्स। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।